कहती है कि बिहार सरकार ने
माननीय मुख्य माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी नौकरी घोटाला किए हैं। सत्रह सालों में बेरोजगारों का फौज जमा किए, जिसको नौकरी दिए उस नौकरी करने वाले को भी नियुक्ति पत्र इन्होंने दिया। पुनः ये नौकरी घोटाला है। दस लाख छोटे मियाँ बड़े मियाँ बीस लाख, छोटे मियाँ तो छोटे मियाँ बड़े मियाँ सुभान अल्लाह। अरे भाई बीस लाख तो पूरा ये पहले, एक लाख सवा लाख में बेचैन है, सीजन पूरा हो गया, पच्चीस आने में देर नहीं है। और ये सारे लोग सियासी फ्रॉडिज्म से जनता को ठगने का काम करते हैं। ये सारे सियासी कलाकारों का जमात है, ये जनता को ठगने वाले लोग हैं। अभी तक बिहार के शिक्षकों को बिहार सरकार के कर्मचारी का दर्जा नहीं मिला है और ये नौकरी बांट रहे हैं। लाल टोपी जिस पहन करके जो सिपाही घूम रहे थे उनको नियुक्ति पत्र बांटा गया। यही दुर्भाग्य है। और थोड़ा सा आई वाश करना सरकार को जरूरी है, चूंकि चुनाव आ गया है, शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, लोभ से फंसना मत।
लेकिन ये ये तो कहा जाएगा ना, अभी तक एक लाख बीस हजार लोगों को एक दिन में कहीं नहीं रोजगार दिया गया।
तो आप बिहार में रोजगार देबे नहीं किए, रोजगार सृजन करबे नहीं किए, तो ये कौन आश्चर्य का बात है कि अठारह साल में पहला बार एक लाख बीस हजार लोगों को नौकरी दे रहे हैं। ये तो नौकरी घोटाला है भाई, ये जनता को ठगने का काम है, बेरोजगारों को ठगने का काम है माननीय मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के साथ।
लेकिन अठारह वर्षों में तो आप भी उनके सरकार के साथ।
अरे तो हम थे तो हम जब दे रहे थे तो इनकी सीना फट रही थी, इन्होंने रोकने का काम किया। ये पूरे बिहार में एक समय था कि चौक चौराहे मंदिर मस्जिद सब जगह दारू का दुकान खुलवाए और आज दारूबंदी करा के देखिए कैसे पीठ तपा रहे हैं। तो ये कलाकार हैं।